बिहार के मुजफ्फरपुर के कुढ़नी से एक बड़ी खबर आ रही है। राजद के कुढ़नी विधायक अनिल सहनी का विधानसभा सदस्यता समाप्त होने के बाद अब उपचुनाव कराने के लिए अधिसूचना जारी कर दी गई है। भारत निर्वाचन आयोग ने मुजफ्फरपुर की विधानसभा सीट कुढ़नी के लिए अधिसूचना जारी की है। पाँच दिसंबर को वोटिंग और आठ दिसंबर को वोटों की होगी गिनती। बताते चले कि एक दिन पहले ही पूर्व विधायक ने कहा कि साजिश के तहत उन्हें फंसाया गया है। बताया कि राजद और महागठबंधन का स्टार प्रचारक रहा हूं। महुआ और राघोपुर में जब मैं भाजपा के खिलाफ प्रचार कर रहा था तभी हमें खबर मिली कि सीबीआई ने चार्जशीट कर दी है। आरोप लगाया कि मामले में तीन चार और लोगों का नाम आया था। आरजेडी विधायक अनिल सहनी को अवकाश एवं यात्रा भत्ता घोटाले मामले में दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में दोषी करार दिया था। अनिल सहनी पर आरोप है कि पद पर रहते उन्होंने बिना कोई यात्रा किए जाली ई टिकट और फर्जी बोर्डिंग पास के माध्यम से तेईस लाख इकहत्तर हजार रुपए की धोखाधड़ी की थी। सीबीआई ने इस मामले में मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट, धोखाधड़ी, सरकारी पद के दुरुपयोग की धाराओं के तहत मामला दर्ज किया था। एलटीसी घोटाले के मामले में 31 अक्टूबर 2013 में सीबीआई ने केस दर्ज किया था, जिस पर सुनवाई के बाद 29 अगस्त को कोर्ट ने अनिल सहनी समेत तीनों को एलटीसी घोटाले का दोषी करार दिया था और तीन साल कैद की सजा भी सुनाई थी।